युद्धकांड का अभी तक हमने तीसरे अध्याय के 20 श्लोक तक किया है। हनुमान ने जब राम को डिटेल्स सुनाया किष्किंधा कांड में, उसी के साथ वो पूरा हुआ था। युद्धकांड शुरू होता है, राम पूछते हैं कि हनुमान अब डिटेल में बताओ कि लंका की क्या स्ट्रेंथ है, उनकी कितनी सेना है, कितने फोर्ट हैं, दुर्ग हैं, क्या वेपन्स हैं, आ, किस तरह की वहाँ की सिक्योरिटी है, आ, ये सब चीजें डिटेल में बताओ। तो हनुमान वो चीजें डिटेल में बता रहे हैं। और आ, आ, हमने पिछले बार थर्ड चैप्टर के तृतीय सर्ग के 20 तक किया था, उससे आगे आज कंटिन्यू करेंगे। आ, जैसे कि बताया था, ये जो साइट है इसके ये युद्धकांड के मोस्ट ऑफ सर्ग काफी गलत हुए हैं, तो मैंने एक दूसरी साइट निकाली है, उसमें भी कोई बहुत ज्यादा शुद्धता नहीं है, पर कम से कम वर्ड्स अलग अलग हैं तो पढ़ा जा सकता है। चलिए। लंकापुरी निरालंबा देव दुर्गा भयावहा नादेयं पार्वतं वन्यं कृत्रिमं च चतुर्विधम। ये जो लंका नगरी है ये निरालंबा, इसके ये किसी पर डिपेंड नहीं है, चारों तरफ से नेचुरल डिफेंस हैं, दुर्ग हैं, फोर्ट्स हैं, नेचुरल फोर्ट्स, और इसी कारण से यहाँ अभय, अभय कहते हैं फियरलेस बनी है। नादे, यहाँ चार तरह के नेचुरल वो दुर्ग बने हुए हैं चारों तरफ। और वो चार तरह के दुर्ग क्या है? अदेयम पार्वतम वन्यम कृत्रिमम। एक जिस देश के एक तरफ पानी हो, बहुत बड़ा समुंदर हो, तो वो उसका एक नेचुरल फोर्ट होता है। पार्वतम बड़े बड़े माउंटेन हो, वो भी नेचुरल डिफेंस होता है। वन्यम बहुत बड़ा जंगल हो तो भी एक तरह के वो सेफ्टी होता है, क्योंकि लोकल आर्मी जो है वो छुप के गरिला लड़ाई कर सकता है। और चौथा होता है कृत्रिम, मैन मेड, जो राजा खुद अपने राज्य के अंदर आर्टिफिशियल डिफेंस सिस्टम कल्टीवेट करता है। ये जो चार तरह के डिफेंस सिस्टम कहीं भी होते हैं, तीन नेचुरल होते हैं, एक कृत्रिम होता है, एक मैन मेड होता है। और लंका इन चारों तरह के डिफेंस सिस्टम से घिरा हुआ है। चारों तरफ से समुंदर है, समुंदर पार करके जाओ तो पहाड़ के पर्वत के ऊपर है लंका।
जंगल सब जगह भरे पड़े हैं। और कृत्रिम जो है आर्टिफिशियल, इससे पहले आपने देखा कि रावण की जो लंका है कितनी स्ट्रांग डिफेंस सिस्टम बना है, कैसे वाल बने हुए हैं, चार तरफ से दरवाजा है, खाइयां हैं, आदि आदि, ये थोड़ी बहुत बताया। स्थिता पारे समुद्रस्य दूर पारस्य राघव नौपथश्चापि नास्ति अत्र निरादेशः च निरादेशश्च सर्वतः। समुंदर के पहली चीज है कि हे राघव, ये तो समुंदर के पार रहता है, ये ये लंका राज्य है, इसीलिए वहां पहुंचना मुश्किल है, बहुत दूर है। नौपथश्चापि नास्ति, यहाँ नौपथ मतलब कोई वेसल या कोई नाव वगैरह जाने का भी रास्ता नहीं है। और अत्र निरादेशश्च सर्वत्र, सब कहीं भी किसी तरह से कोई कम्युनिकेशन का वहां रास्ता ही नहीं है। शैलाग्रे रचिता दुर्गा सा पुरदेव पुरोपमा वाजीवारण संपूर्णा लंका परम दुर्जया। और दूसरा है कि ये ये पहाड़ के ऊपर बनी हुई है ये दुर्ग, ये ये लंका, तो उस नाते भी सेफ है, दुर्ग है, मुश्किल है वहां जाना। ऐसा लग रहा है मानो देवताओं की नगरी स्वर्ग हो। और उसके अंदर बाजी घोड़े वारण हाथियों से ये लंका भरी हुई है, इसीलिए लंका परम दुर्जय है। दुर्जय अर्थात जिसको जीता नहीं जा सकता, एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू कॉन्क्योर है। परिघाश्च शतघ्नश्च यंत्राणि विविधानि च शोभयन्ति पुरीं लंकां रावणस्य दुरात्मनः। उस दुरात्मा रावण की लंकापुरी में फिर ये तीसरा जो जो आर्टिफिशियल क्या क्या है, परिघा है, बहुत गहरे ट्रेंचेस जिसको खाई कहते हैं, शतघ्न सौ लोगों को एक साथ मार करने लायक, जिसको मॉडर्न वेज में आप तोप कहते हैं, तोप है। और यंत्राणि विविधानि च, और बहुत तरह के सोफिस्टिकेटेड यंत्र इंजन हैं, ये सब चीजें उसको उसकी डिफेंस के लिए लगे हुए हैं। खाली इतना नहीं, और उसकी सेना भी, जो उसकी आर्मी है वो चारों तरफ से भरी हुई है। कैसी आर्मी है? अयुतम रक्षसामत्र पश्चिम द्वारम द्वारमाश्रितम शूलहस्ता दुराधर्षाः सर्वे खड्गाग्रयोधिनः।
दस हजार एक आयुत, आयुत कहते हैं टेन थाउजेंड, दस हजार राक्षस सैनिक उसके वेस्ट गेट पर खड़े हैं, पश्चिमी द्वार पर, और हाथ में बड़े बड़े शूल तलवार लेकर के खड़े हैं। नियुतम रक्षसामत्र दक्षिण द्वारमाश्रितम चतुरंगेण सैन्येन योधास्तत्रापि अनुत्तमः। और साउथ डोर गेट जो है उसमें न्यूनतम दस लाख सेना लगी हुई है, और वो भी चतुरंग सेना है। चतुरंग सेना समझते हैं, जैसे आज की सेना होती है वो षडंग सप्तांग, मतलब पांच छह तरह की आर्मी होती है। एक तो होता है आर्मी, फिर आपकी नेवी, फिर आपकी एयरफोर्स, ये तीन। फिर आजकल ये
Space war, space war, Guruji.
पेशवार चौथा, पांचवा ये, ये जो उस, क्या कहते, साइबर साइबर वार या साइबर डिफेंस सिस्टम, वो भी बहुत बड़ा, बहुत बड़ी चीज है।
Cyber, cyber.
मतलब आप उसकी इलेक्ट्रिसिटी उड़ा सकते हो, उसकी उसकी सारा वो जाम हो जाए तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है ना, बहुत कुछ। तो नॉर्मली तीन जो होते हैं वो रेगुलर आर्मी में काउंट होते हैं आजकल, आर्मी, नेवी और आपकी एयरफोर्स। और उसके साथ आजकल साइबर भी आ गया, साइबर और स्पेस का भी शुरू हो गया है। पर प्राचीन काल में आर्मी होती थी, आर्मी चार तरह से। अच्छा, आर्मी में भी आजकल जैसे देखते हैं बटालियंस होते हैं, तो ये जैसे आर्मी में आज आजकल तो बहुत तरह के डिविजन्स हैं, पर पुराने जमाने में चार डिविजन्स होते थे। इसको कहते हैं चतुरंगी सेना। रथी, रथ होता था जिसको चेरियट कहते हैं, रथी। फिर एक बटालियन एक होता है अश्व अश्वारोही जो घोड़े पर लड़, बैठ के लड़ाई करते हैं। फिर गजारोही जो हाथी पर बैठ के लड़ते हैं। तीसरा होते हैं पदाती जो पैदल चल के लड़ते हैं। तो इसको चतुरंगी सेना कहते हैं। प्राचीन काल में जिस राजा के पास ये चतुरंगी सेना होती थी तो वो अच्छा आर्मी वाला माना जाता था, मतलब उसका डिफेंस सिस्टम बाकियों से बेटर है। और डेफिनेटली जिसके पास जितने ज्यादा रथ होंगे, घोड़ा होंगे, हाथी होंगे, उतना बेटर। पदाती तो होते ही है नॉर्मली, पर वो पैदल वाले तो सबसे ज्यादा मारे जाते हैं, उनके नंबर भी ज्यादा होती है। तो यही कह रहे हैं दक्षिण साइड, दक्षिण गेट पर न्यूत दस लाख। अब नंबर तो वैसे ही आगे करोड़, दस करोड़, पचास करोड़ का भी नंबर आएगा, अब नंबर का पता नहीं। तो दस लाख सेना है जो कि चतुरंगी है, चार जो डिवीजन वाले आर्मी की वहां सेना लगी हुई है। प्रयुतम रक्षसामत्र पूर्वद्वारम समाश्रितम चर्म खड्गधरा सर्वे तथा सर्वास्त्र कोविदा। और पूर्व द्वार पर भी प्रयुत वही दस लाख करीब वहां भी है, दस लाख सेना। नियुत प्रयुत एक ही चीज के लिए यूज होता है। और वो सबके सब वो शील्ड और शोड अर्थात कवच, जिसको कहते हैं चर्म कवच और तलवार लेकर खड़े, पर वो वैसे वो सभी सभी अस्त्र चलाने में एक्सपर्ट हैं। अब आते हैं उत्तर द्वार। न्यर्बुदम रक्षसामत्र उत्तर द्वारमाश्रितम रथिनाश्च अश्ववाहाश्च कुलपुत्र सुपूजिता। हंड्रेड मिलियन, हंड्रेड मिलियन मतलब दस करोड़ है ना, तो न्यर्बुद दस करोड़ राक्षस सेना नॉर्थ गेट पर खड़ी है। और वो ज्यादा सारे के सारे या तो रथी हैं, मतलब चेरियटियर है, घोड़े रथ पर हैं, या अश्ववाह घोड़े पर हैं। उनमें सारे कुलपुत्र अच्छे खानदान के बच्चे हैं और जो कि सोसाइटी में बहुत ज्यादा पूजित हैं, रेस्पेक्टेड हैं, ऑनर्ड हैं, ऐसे फैमिली के बच्चे, यंग लड़के, वो सेना वाले, उसकी जो आर्मी ग्रुप है वो वहां खड़ी है। शतम शत सहस्राणाम मध्यमम गुल्ममाश्रितम यातु धाना दुराधर्षाः साग्रकोटिश्च राक्षसाम। अच्छा, ये तो हो गया चार दरवाजे पर। अब बीच में सेंट्रल डिवीजन जो है, मध्यमा गुल्म जिसको कहते हैं सेंट्रल डिवीजन, तो सेंट्रल डिवीजन में कितने? शतम शत सहस्राणाम, सौ का सौ लाख, सौ हजार, मतलब ऑलमोस्ट एक करोड़। एक करोड़ जो सेना है वो तो सेंट्रल डिवीजन में है, और वो सबके सब यातुधाना, मैजिकल पावर उनके पास है, दुराधर्षा, इनको हराना भी बड़ा मुश्किल है। तो वो वॉरियर तो है ही, उसके साथ उनके पास मैजिकल पावर भी है, मैजिक जो जो रूप बदलना, ये करना, इस तरह के। ते मया संक्रमा भग्नाः परिखाश्चावपूरिताः दग्धा च नगरी लंका प्राकाराश्चावसादिताः।
बलैक देशः क्षपितो राक्षसाना महात्मना। तो हनुमान राम को कह रहे हैं ये ओवरऑल lanka की डिफेंस सिस्टम है, पर ध्यान रखिए मैं जब वहां गया था मैंने उनके बहुत सारे जो ब्रिज हैं, जो खाई पर ब्रिज बनी हुई है, लास्ट टाइम आप पढ़ रहे थे, उनमें बहुत सारे ब्रिजों को तो मैंने ही तोड़ डाला था। उनकी जो परिखाएं हैं, जो खाई हैं, उन खाइयों को ही मैंने भर दिया था। मैंने lanka नगरी को बहुत बड़ी हिस्सा जला डाली थी, उनके दीवारों को भी तोड़ डाला था। अब भले ही का देश क्षपिता, उनकी आर्मी के एक बहुत बड़े हिस्से को मैंने मार डाला था। ये न के न तो मार्गेण तराम वरुणालयम हता हतेति नगरी लंकाम वानरैरवधार्यताम। बस हे राम, हमें वरुणालय को पार करने की जरूरत। वरुणालय, वरुणा कहते हैं पानी, पानी का आलय मतलब समुद्र। बस हमें समुद्र को पार कर लेना है, केन ये न प्रकारेण, किसी तरह। अगर हम किसी तरह समुद्र को पार कर गए तो यकीन मानिए श्री राम, वानरों के द्वारा lanka नगरी नष्ट कर दी जाएगी, ऐसा मान के चलिए। बस प्लान करिए कैसे हम समुद्र पार कर। अंगदो द्विविदो मैंदो जाम्बवान पनसो नलः नील सेनापति चैव बलशेषेण किं तव। ये सारे सुग्रीव की वानर सेना के बड़े बड़े चीफ ऑफ आर्मी है। चीफ ऑफ आर्मी मतलब कमांडर्स हैं, जिनके अपने अपने बैटालियन है। उनका नाम क्या है? अंगद, द्विविद, मैंद, जाम्बवान, पनस, नल, नील। ये सबके सब कमांडर हैं। इनके इनके अपने अपने बैटालियन है और इनकी जो स्ट्रेंथ है वो काउंट नहीं किया जा सकता। प्लवमाना ही गत्वा ताम रावणस्य महापुरीं सप्रकारम सभवानाम आनयिष्यन्ति मैथिलीम। अगर ये सबके सब किसी तरह समुंदर पार करके lanka में पहुंच गए रावण की नगरी तक, तो यकीन मानिए रावण की lanka, उसकी दीवारें, उसकी बिल्डिंग, सब कुछ को तोड़कर सीता को, मैथिली को वापस लेकर ही आएंगे। एवं आज्ञापय क्षिप्रम बलानां सर्वसंग्रहम मुहूर्तेन तु युक्तेन प्रस्थानमभिरोचय। इस तरह मैंने आपके सामने lanka की जो डिफेंस सिस्टम है, रक्षा की जो व्यवस्था, वो मैंने आपके सामने डिटेल में बताया और ये भी बताया हमारी क्या स्ट्रेंथ है। बस ये सब सुनने के बाद आप बस अभी अभी मतलब दिस मोमेंट जितना जल्दी हो सके आप ऑर्डर दीजिए, आदेश दीजिए कि हम प्रस्थान शुरू कर दे, हम वहां के लिए चलना शुरू कर दे और सेना संग्रह शुरू कर दे। तो इस तरह हनुमान के द्वारा lanka की डिटेल्स, डिफेंस, रक्षा की जो व्यवस्था, वो सब सुनने के बाद और आखिर में कंक्लूजन के रूप में जो हनुमान ने कहा कि आप बस अब देर मत करिए, अभी जितना जल्दी हो सके आदेश दे दीजिए, हम वहां के लिए यात्रा की तैयारी कर लें। तो हनुमान के ये बात सुन करके श्री राम ने कहा, हनुमान तुमने जिस lanka का वर्णन किया, मैं उस lanka को जितना जल्दी हो सके नष्ट करना चाहता हूं। फिर उन्होंने श्री राम ने महाराज सुग्रीव से कहा, उनको देख करके कि महाराज अब आप जथा जितना जल्दी हो सके सेना प्रयाण मतलब आर्मी मार्चिंग का, आर्मी अपनी यात्रा शुरू करे, उसका ऑर्डर दे दीजिए और आज ही हम यात्रा शुरू करेंगे। अभी थोड़ी देर के बाद मध्यान्ह होगा, नून टाइम। ये मध्यान्ह बेस्ट टाइम, मध्यान्ह मतलब दिन का बीच का, दिन का बीच मतलब नून टाइम, यही बेस्ट टाइम है यात्रा शुरू करने का। ये सुन करके सुग्रीव ने उसी समय बोला ठीक है, सारी वानर सेना, उनकी जो कमांडर तो सेनापति वहीं पर हैं, तो सबसे पहला जो बैटालियन जाएगी दल, एक लाख वानर सेना नील की लीडरशिप में सबसे आगे चलेंगे। उनका काम है रास्ता को साफ करना और रास्ता दिखाना। जिनके जिनके घर में बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बीमार हैं, वो लोग मत आए, वो वहीं पर किष्किंधा में ही बने रहें। बाकी जो बड़े बड़े कमांडर हैं, गजकेशरी, एक कपिकेशरी, गज, गवय, ऋषभ, गंधमादन आदि जो बड़े बड़े सेनापति हैं, वो अपने अपनी सेनाओं के साथ अलग अलग दिशाओं में, कोई डिटेल में है, मैं कोई आ, आर्मी की लेफ्ट में रहेगा, कोई साउथ में, कोई राइट में रहेगा, कोई बैक में रहेगा, कोई सेंटर में रहेगा। तो जो जो एक व्यूह रचना होती है, मतलब जो एक स्ट्रैटेजी बनाई जाती है आर्मी की फॉर्मेशन, उस फॉर्मेशन के साथ हम यहाँ से चलने लगेंगे। और राम और सुग्रीव की बातचीत के बाद ये निश्चय हुआ कि श्री राम जो है वो हनुमान के कंधे पर बैठ के जाएंगे और जो लक्ष्मण है वो अंगद के कंधे पर बैठ के बीच में जाएंगे, सेंटर में जाएंगे, साथ में सुग्रीव रहेंगे और जो भालू सेना है, जो जाम्बवान आदि, वो भी गाइड करेंगे। इस तरह एक तरह के जो आर्मी फॉर्मेशन के साथ हम यहाँ से चलेंगे। <clears throat> तो राम के आदेश के अनुसार सुग्रीव ने उसी तरह के लोगों को, अपने वानर सेना को आदेश दे दिया और उसके बाद यात्रा शुरू हो गई। धर्मात्मा राम सेना सहित पूरी वानर सेना के साथ साउथ की ओर चलना शुरू कर दिया किष्किंधा से। सबसे आगे नील है, जिसका काम है कि रोड क्लीन, रास्ता बनाना और रास्ता बताना किस किस डायरेक्शन में जाना है और जाते समय रास्ता बनाना। बाकी ऋषभ, वीर, कुमुद, ये सब जो वानर वीर हैं वो नील को हेल्प कर रहे थे। इस तरह आ, बाकी वो अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, कौन राम लक्ष्मण को के साथ कौन सी आर्मी रहेगी, कौन सा लेफ्ट राइट वगैरह जाएंगे। तो वानर सेना चलने लगी खुशी से, उछल के कूद के, है ना, कोई किसी से छेड़खानी कर, जैसे आर्मी जाती है एक दूसरे से मस्ती करके, तो जय घोष करके, हम सीता जी मैथिली को वापस लाएंगे, जो होता है एक आर्मी की जो अपने एक जय घोष वगैरह होता है, उसके साथ मस्ती करते हुए भी वानर एक दूसरे से वो सब चलने लगे। और रास्ते में फल मूल, उन दिनों तो पॉपुलेशन इतना नहीं था, जंगल भरा था, तो खूब फल मूल शहद ये सब खाते हुए पीते हुए चल रहे थे, पर कहीं विश्राम नहीं कर रहे थे। सब इतने ज्यादा जोश में थे कि हम जल्दी से जल्दी लंका जाएं और सीता को वापस लेकर आएं। इसी जोश के, इसी, इसी चीज के लिए कोई विश्राम नहीं करके और वो चलते गए। चलते चलते महेंद्र पर्वत के पास पहुंचे, जो कि सागर के किनारा है, सागर के तट पर है। वहीं पर जब पहुंचे तो सबने देखा सामने विशाल सागर है, समुद्र है। वहां पहुंच करके श्री राम ने <clears throat> सुग्रीव से कहा कि ये समुद्र के किनारे तक अब आ गए, अब क्या करें? अभी तक तो बड़े जोश में आया और ये समुद्र को देख के फिर मुझे डिप्रेशन हो गया। अब जहां जहां से शुरू किया था वहीं पहुंच गए कि अब समुद्र पार करे तो कैसे करे, इसलिए मेरे अंदर और चिंताएं बढ़ रही है। कुछ करिए, कुछ सोचिए, हम अब समुद्र को कैसे पार करें।
तो जब तक हम सोचें कि सागर को कैसे पार किया जाए, उसके लिए कोई स्ट्रेटेजी बनाया जाए, तब तक पूरी वानर आर्मी को, वानर सेना को यहाँ पड़ाव डालने दें। कैंप जिसको कहते हैं ना, यहाँ कैंप लगाइए, इनको कर लीजिए। तो यहाँ फिर हम बैठ के विचार करेंगे। ये सुन करके सुग्रीव ने आदेश फटाफट दे दिया कि सभी वानर अपनी यहीं डेरा डालें और जो वानर जो जो सेना की जो कमांडर्स हैं अलग अलग डिवीजन के, वो अपनी अपनी सेना के साथ रहें, उनको छोड़कर कहीं जाए नहीं। जो ये जो कैंप यहाँ लगेगी के लिए जिसकी जो जिम्मेदारी वो ध्यान रखें, कहीं ऐसा नहीं कोई राक्षस सेना कोई छुप करके बैठा और रावण के लोग अचानक रात को अचानक अटैक करे तो कौन वो पहरा देगा। ये सब चीजें पूरी व्यवस्थित करके तो वानर सेना ने वहीं अपनी कैंप या डेरा डाल दी, पूरी सिक्योरिटी की व्यवस्था करके। वानर सेना जब डेरा डाल दी तब श्री राम समुद्र के किनारे लक्ष्मण के साथ बैठे हैं। अब बैठ करके फिर दुखी और उदास होकर के लक्ष्मण से बोलते हैं कि कैसे ये समुद्र को पार करे लक्ष्मण। अब फिर मैं दोबारा डिप्रेशन में, शोक में जा रहा हूं, इसीलिए नहीं कि मैं सीता के विरह सह नहीं पाता, वो तो है ही, पर उससे ज्यादा चिंता है अगर हम समय पर नहीं पहुंचे तो सीता का सीता बचेगी नहीं। और इतना बड़ा समुंदर को पार करने के लिए हमारे पास कोई आइडिया भी नहीं। फिर वो पांचवें सर्ग में श्री राम का दोबारा दिखाया जाता है, देवी सीता के विरह में जो विलाप करते हैं, रोते हैं, बिलखते हैं, सीता की पुरानी चीजों को याद करते हैं, इस तरह के बिलखना दिखाया जाता है। इस तरफ यहाँ यहाँ तक बात आई, राम की तैयारी, समुंदर तक पहुंच चुके हैं, समुद्र कैसे पार किया जाए उसके बारे में अभी सोच विचार शुरू हो गया है। अब वाल्मीकि अपना फोकस दूसरे तरफ ले जाते हैं। वो तो हुई भाई, जब तक हनुमान लंका में था लंका के बारे में बता, अभी हनुमान जब से आया तब तो इस साइड की डिस्कशन चल रहा है, उधर क्या चल रहा है। अब छठे सर्ग में आज देखेंगे कि लंका में क्या तैयारी चल रही है, लंका में क्या हलचल है, वहां क्या बातें चल रही है, उसकी हम देखेंगे। लंकायां तु कृतं कर्म घोरं दृष्ट्वा भवा भयावहम् राक्षसेन्द्र हनुमता शक्रिणीव महात्मन अब्रवीत् राक्षसान् सर्वान् ह्रिया किञ्चिदवाङ्मुखः धर्षिता च प्रविष्टा च लंका दुष्प्रसहा पुरी।
इस तरफ lanka में हनुमान के द्वारा जो तोड़ फोड़ की गई, जो भयानक विनाश lanka में किया गया, उस सबको देख करके राक्षसों का राजा रावण अपने राक्षसों की जो मंत्री हैं उनको इकट्ठा करके बहुत शर्म के मारे अपने मुंह को नीचे करके उन्होंने अपने राक्षस मंत्रियों से बोला बोला कि ये लंक देखो, एक वानर, एक एक तुच्छ सा बंदर, वो यहाँ प्रविष्टा, इतनी मुश्किल में आने लायक lanka के अंदर घुस भी गई, lanka को तहस नहस भी कर लिया, सीता को ढूंढ भी लिया, सीता से बात भी कर ली। प्रसादो धर्षित चैत्य प्रवरा राक्षसाता आविला च पुरी lanka सर्वा हनुमता कृता। उसने बड़े बड़े बिल्डिंगों को उजाड़ डाला, ashok van में जो सेंचुरी बनाए गए थे उसको भी उजाड़ डाला, बड़े बड़े राक्षस वीर सैनिकों को मार डाला, पूरी lanka को उसने विध्वस्त कर डाला। किम करिष्यामि भद्रम वह किम वा युक्तम अनंतरम, मैं आप लोगों का क्या भला करूं, हा? आपके होते हुए हनुमान को आपने कुछ नहीं कर पाया। किम वा युक्तम अनंत, इसके बाद और क्या सही होगा। न समर्थम यत्कृतम च सुकृतम भवेत्, कम से कम आप तो बोलिए हमारी क्या कैपेबिलिटी है, हम क्या कर सकते हैं और क्या करें तो हमारे देश की, हमारे राज्य की भलाई होगी। कम से कम अभी बैठ के डिस्कशन कर लें। वो एक बंदर अगर आकर के इतना सारा तहस नहस कर लिया, और lanka जिसे देवता डरते हैं, राक्षस डरते हैं, हम तो कितने अभिमान में थे कि lanka तो डिफिकल्ट टू इवन एंटर, और एक वानर आकर क्या क्या कर गया, हम कुछ नहीं कर पाए। मंत्र मूलम हि विजयम प्राहुरार्या मनस्विनः तस्माद् वै रोचये मंत्रम रामम प्रति महाबलः। मैंने ऐसा पढ़ा है, आर्य विद्वान लोग, आर्य कहते हैं नोबल, श्रेष्ठ ज्ञानी लोग ऐसा बोलते हैं कि जो विजय है, उस विक्ट्री का जो रूट है, मूल है, वो होता है मंत्र। मंत्र क्या होता है? डिस्कशन, एक दूसरे से सलाह लेना, डिस्कशन करना, सीक्रेट डिस्कशन को मंत्र कहते हैं।
इसीलिए मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूं, आप अपने अपने मंत्र, मंत्र मतलब डिलिबरेशन, अपनी अपनी बातें रखिए, सुझाव दीजिए, उस राम को हराने के लिए हम क्या कर सकते हैं। त्रिविधा पुरुषा लोके उत्तमाधम मध्यमः तेषां तु समवेतानां गुणदोषं वदाम्यहम्। देखो मंत्री लोग, दुनिया में तीन तरह के लोग होते हैं, उत्तम बेस्ट, मध्यम मीडियम, अधम वर्स्ट। और उनका क्या क्या गुण और दोष है, क्या मेरिट एंड डिमेरिट्स हैं, वो मेरे से आप सुनो। अच्छे लोगों का, मीडियम लोगों का <clears throat> और बुरे लोगों का। यहाँ लोग मतलब राजा, लीडर, ध्यान रखिए, लीडरशिप, जो लीडर बनना चाहते हैं या लीडर हैं उनको जानना चाहिए। मंत्रिभिर्हित संयुक्तैः समर्थैर्मंत्र निर्णये मित्रैर्वापि समानार्थैर् बान्धवैरपि वाहितैः सहितो मंत्रयित्वा यः कर्मारंभान् प्रवर्तयेत् दैवे च कुरुते यत्नं तमाहु पुरुषोत्तमम्। उसको उत्तम पुरुष, बेस्ट लीडर माना जाता। किसको? जो व्यक्ति मंत्रियों के साथ अपने मिनिस्टर्स, सेक्रेटरीज, एडवाइजर्स, जो भी वर्ड यूज करिए, काउंसिलर्स, उनके साथ डिस्कशन करता है। कैसे हो वो काउंसिलर्स, मिनिस्टर्स या सेक्रेटरी? जो हित संयुक्त ही, जो देश का, राजा का भला चाहते हैं, समर्थ ही, जो कैपेबल है कुछ करने की, मंत्र निर्णय, और जो एडवाइस, जो सलाह दे सकते हैं, जो काउंसलिंग कर सकते हैं, मित्र ही, अपने जो दोस्त हैं उनके साथ, समानार्थी, ऐसे मित्र जिनकी गोल ऑब्जेक्टिव सेम हो, ऐसे मित्रों के साथ, बांधवे ही, अपने रिलेटिव के साथ, हिते ही, अपने वेल विशर के साथ बैठ के जो मंत्रणा करता है, जो डिलिबरेशन करता है, उसके बाद डिसाइड करके कर्मारंभान प्रवर्तयत, अपना काम शुरू करता है। दैवे च कुरुते यत्नम, और भगवान की या ए, ये जो होता है प्रारब्ध, जो प्रॉब्लम, जो अनसीन फैक्टर है, उसको भी जो काउंट करता है, उसी को पुरुषोत्तम श्रेष्ठ मानव कहते हैं। बात क्लियर हुई? अकेले कोई डिसीजन लेना नहीं चाहिए, क्योंकि कोई भी ह्यूमन बीइंग अपने आप में इतना ज्यादा परफेक्ट नहीं होता कि हर चीज की दोनों साइड मेरिट डिसमेरिट को डिमेरिट को ठीक ठीक समझ पाए। और अगर आप लीडर्स हैं, मतलब अगर आप बड़ी देश का, कॉर्पोरेट का, इंस्टीट्यूशन के लीडर हैं, जहां आपके पास बहुत लोग आपके साथ हैं, तो फिर आप सिर्फ एक व्यक्ति से नहीं, अपने जो भी काउंसिलर्स हैं या मिनिस्टर्स हैं उनके साथ जो सेम ऑब्जेक्टिव रखने वाले मित्र हैं, हर मित्र से नहीं, वो मित्र जो आपके तरह ही सोचता हो। जैसे अमेरिका, अब वो कौन से मित्रों से बात करता है जो उसके तरह सोचते हैं, वो कौन है? कनाडा है, यूके है, है ना? नहीं, जैसे भारत को समस्या आती है, उसके मित्र देश कौन है, वो किसके साथ बात करता है? रशिया के साथ, अमेरिका के साथ नहीं, क्योंकि वो उसके ऑल टाइम फ्रेंड है और दोनों के शत्रु एक ही टाइप के हैं। शत्रु तो पड़ोस में है पाकिस्तान वगैरह, पर इनडायरेक्ट शत्रु तो अमेरिका वगैरह है, क्योंकि ये हमेशा उनको सपोर्ट करते हैं। भारत की जितने भी शत्रु हैं, अमेरिका, वेस्टर्न कंट्रीज हिस्टोरिकली उनको सपोर्ट करते हैं, आपको पता होना चाहिए। इवन जो अभी बांग्लादेश में पंद्रह साल से शांति थी, भारत के साथ एक फ्रेंडली गवर्नमेंट था, उसको भी अमेरिका ने टबल करवा दिया। तो अमेरिकन जो डीप स्टेट है, they are against the stable India. वो ऊपर से कुछ भी हो, डोंट, उसको ध्यान मत दीजिए, ऊपर से कौन क्या दोस्ती है नहीं है। America by nature is a anti India country, it's a pro Pakistan country, ये ध्यान देना है। तो क्यों आप जो आजकल बहुत लोग सवाल पूछते होंगे कि भाई मोदी क्यों रशिया का साथ देता है, यूक्रेन में इतनी हो गई, वो यूक्रेन में हो, वो वो उनकी भाषा में, जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी की भाषा में, भाई तुम लड़ाई तो तुम लोग साल भर करते ही रहते, हमें अपना मित्र चुनने का है, जिन्होंने जिसने हमें जिंदगी भर, जब हम जब भी ट्रबल में पड़े हैं, आपको पता है जब भारत पाकिस्तान की लड़ाई होती है, अमेरिका जहाज भेज देता है पाकिस्तान के सपोर्ट में, और हमें अगर आधी रात को किसी ने हमेशा सपोर्ट किया है तो रशिया ने किया। यूनाइटेड नेशन में जब भी हमारे खिलाफ चाइना कोई बिल लाए या पाकिस्तान लाए, अमेरिका सपोर्ट करता है उनको। इंडिया के खिलाफ जितने पास होते हैं, हमें हमेशा रशिया ने ही बचाया। तो रशिया खराब हो अच्छा हो, पॉलिटिकली ये हमारा मित्र देश है, we have to take stand up. ये ये विजन है, ये हर देश अपना मित्र ढूंढता है, मित्र सोचता है। कल हमारी जरूरत पड़े, आज हम रशिया के खिलाफ दस लाइन बोल देंगे, कल हमारे साथ हो जाएगा, कौन साथ देगा? अमेरिका तो वैसे ही डुअल, डुअल अपना डबल गेम खेलते रहते हैं, तो, तो किसी के नहीं है, वो अपने यूरोप वाले अमेरिका के पूछे।
चाइना शत्रु है, तो हमारा साथ कौन देगा? इसीलिए है ना, बात समझ में आती है जिनको क्यों भारत को इतनी मुश्किल, इतनी बदनामी होने के बाद भी रशिया का साथ नहीं छोड़ता। उनको पता है जब हमारी मुसीबत आएगी सिर्फ यही दे, बड़ा देश है जो खड़ा होगा। हमें कल किसी के साथ लड़ाई हो जाए, हम कहेंगे जो बीच की लड़ाई में हमें मिसाइल की कमी पड़ गई, अमेरिका नहीं देने वाला, कभी नहीं दिया आज तक, फ्रांस नहीं देने वाला, वो तो रशिया ही आधी रात को पहुंचाएगा, अच्छा चलो दो दिन में आपको भेजते हैं कुछ करके। तो बात समझ में आती है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में वही गेम होता है जो इंडिविजुअल पॉलिटिक्स में होता है। जो आपके सुख दुख में साथी वो खराब है तो दूसरों के लिए है, मैं उससे लड़ नहीं सकता, मैं उसे चुप रह जाऊंगा, उससे अपने आप को दूर रखूंगा, पर मैं उससे लड़ नहीं सकता क्योंकि ये मेरे दुख में साथ देता है और आगे भी देगा। तो जो सेम ऑब्जेक्टिव वाले दोस्त होते हैं, हर दोस्त दोस्त जो काम नहीं आता है, तो उसके साथ सलाह करनी होती है उसके साथ। अब जैसे भारत और अमेरिका भी एक तरह के दोस्त हैं, कब दोस्त हैं? चाइना के खिलाफ। अब दोनों की, अब जब चाइना के खिलाफ कोई बात होगी अमेरिका भारत का साथ देगा, पर जैसे ही पाकिस्तान के खिलाफ होगी तो अमेरिका पाकिस्तान का साथ देगा। तो you have to choose your friend who have the same objective. ध्यान रखिए, मित्र तो आपके पचास होंगे, पर उस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में कुछ गिने चुने मित्र होंगे जिनके साथ आपको बैठना चाहिए, क्योंकि वो मित्र जिनका ऑब्जेक्टिव आपके ऑब्जेक्टिव से मैच करता हो। तो इसीलिए वो कहते हैं समान ऑब्जेक्टिव वाले मित्र के साथ, रिलेटिव के साथ, काउंसलरों के साथ, वो काउंसलर जो आपका भला चाहते हैं उनके साथ बैठ के डिस्कशन करके। और एक लास्ट जो बहुत इंटरेस्टिंग बोला, दैवे, दैव समझते हैं आप, इसको गॉड कहिए, अगेन मैं कहूं डेस्टिनी कहिए, क्योंकि आप कितनी भी तैयारियां कर लीजिए, अभी देखिए स्पेस शटल में वो सुनीता विलियम्स फंसी हुई है। There is always an unseen factor, है ना। तो लड़ाई में आप कितने भी ताकतवर हो, क्या पता कहां से क्या चीज हो जाए, कोई नेचुरल कैलेमिटी आ जाए, है ना। तो ये जो अनसीन फैक्टर है उसको भी ध्यान रख करके जो जो लीडर डिसीजन काम शुरू करता है वही बेस्ट लीडर, उत्तम मनुष्य होता है। अब देखेंगे मध्यम लीडर कौन है। एकोऽर्थं विमृशेत एको धर्मे प्रकृते मनः एकः कार्याणि कुरुते तमाहुर्मध्यमं नरम। जो व्यक्ति या जो लीडर अकेला ही सब कुछ डिसीजन सोचता है, अकेला ही धर्म में मन करता है, अकेला ही काम शुरू करता है, उसको मध्यम, मिडिल लेवल का, मीडियम लेवल का लीडर मानना। जो खुद ही सब सोचता विचारता, बुरा नहीं सोचता, उसको इंटेलिजेंट है, स्मार्ट है, तो पर अकेला करता, तो वो मीडियम लेवल का। और अधम वर्स्ट लेवल के लीडर, गुण दोषावनिश्चित्य त्यक्त्वा दैव व्यपाश्रयं करिष्यामीति यः कार्यम उपेक्षेत स नराधम। वो तो नराधम है, वो वर्स्ट टाइप ऑफ लीडर या ह्यूमन बीइंग है। भाई करना है, अभी दिमाग में आया करना है तो कर पड़े, ना उसकी मेरिट सोचा, ना डिमेरिट सोचा, ना अनसीन फैक्टर सोचा, ना टाइम देखा, ना प्लेस देखा, बस अच्छा ये अच्छा चीज है चलो अभी शुरू करते, बिना सोचे समझे टपक पड़े, वो नराधम है। यथा इमे पुरुषा नित्यम उत्तमाधम मध्यमः एवं मंत्रोपि विज्ञेय उत्तमाधम मध्यमाः। और ये तो हो गया तीन तरह के जो लीडर्स या लोग होते हैं, उत्तम, अधम, मध्यम, मतलब गुड, मीडियम, बैड। इसी तरह जो डिलिबरेशन है, मंत्रणा, जो डिस्कशन है, डिलिबरेशन है, क्लोज डोर डेलिब्रेशन, दरवाजा बंद करके एक रूम में तीन चार पांच लोग बैठ के जो डेलिब्रेशन करते हैं, वो भी तीन कैटेगरी के होते हैं, उत्तम, मध्यम और अधम कैटेगरी। उत्तम क्या है? ऐसा डेलिब्रेशन, ऐक्यमतमुपागम्य शास्त्र दृष्टेन चक्षुषा मंत्रिणो यत्र निरतास्तमाहुर्मंत्रमुत्तमम्। जिस डेलिब्रेशन में सारे काउंसिलर, एडवाइजर कहिए, मिनिस्टर्स कहिए, मंत्री कहिए, उपदेशक कहिए, जो भी परामर्शक कहिए, जिस मीटिंग में बैठ के डिस्कशन कर रहे हो और सबका एक ही टाइप का सोच हो, जहां शास्त्रों की टेक्स्ट, शास्त्र या टेक्स्ट के दृष्टि से जो सोचते हो, न कि अपने मन से कुछ भी ह्यूमिशियली सोचते हो, जो भी शास्त्र के अनुकूल सोचते हो, इसी तरह इसी के बेस पर जो ऐक्यमत यूनानिमिटी के साथ सोचते हो, वो डेलिब्रेशन उत्तम होता है, बेस्ट टाइप की डिस्कशन होता है। बहव्योपि मतयोगत्वा मंत्रिणो हि अर्थ निर्णये पुनर्यत्र एकतां प्राप्तः समंत्रो मध्यमा स्मृता। वो रेजुलेशन जो एक निश्चय होता है कि हमें ये करना है, मीटिंग में बैठे हुए मंत्री लोग, अलग अलग राय दी, सबकी अलग अलग राय हो सकता है, या दस लोग बैठे चार लोगों की राय अलग, छह लोगों की राय अलग, मतलब अपने अपने विचार हो। पर जब एक चीज फाइनल हो गया उसमें दसों के दस राजी हो जाए, मतलब डिस्कशन होगा, अपनी अपनी जो भी डिफरेंसेस है आप रखेंगे, पर फाइनल जब डिसीजन हो जाए तो सब एकता, यूनानिमिटी के साथ एग्री करेंगे। ऐसा जो रेजुलेशन होता है या जो जो डिसीजन निर्णय होता है वो मध्यम कैटेगरी का होता है। और सबसे वर्स्ट कैटेगरी की क्या होता है? अन्योन्यमतिमास्थाय यत्र संप्रतिभाष्यते न चैकमत्ये श्रेयोस्ति मंत्र सोधमुच्यते। जब हर कोई अपनी अपनी डमरू बजाए, अपनी अपनी ढपली बजाए, कोई किसी का ना सुने, सबकी अपनी अपनी बोलना है, एक दूसरे को काटना है, अपनी बड़ाई करने के लिए, अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए अपनी बातों को जस्टिफाई करे, कोई किसी को सुने नहीं, माने नहीं। और जब किसी तरह की कोई यूनानिमिटी, कोई एकमतता ना बन पाए, ऐसे डेलिब्रेशन या ऐसे डेलिब्रेशन के डिस्कशन के बाद जो भी निर्णय होता है वो सबसे लोएस्ट कैटेगरी का निर्णय होता है। इसीलिए ये रावण कह रहे हैं, तस्मात् सुमंत्रितम साधु भवन्तो मंत्री सत्तमाः कार्यं संप्रतिपद्यन्ताम एतत् कृत्यतमं मम। इस कारण से आप लोग सब बहुत अच्छे उत्तम कोटि के बुद्धि वाले लोग हो, आप लोग बहुत ही अच्छी तरह डिस्कशन करके जो भी एक सही एक्शन प्लान क्या करना है उसको वेल वेल थॉट आउट करके मुझे बताएंगे, जो कि जिसको इम्प्लीमेंट हम कर सकते हैं, ये आप मुझे बताइए। पर ध्यान रखिए, वानराणाम ही वीराणाम सहस्रैः परिवारितः रामो भेति पुरीम लंका मस्माकम उपरोधक। पर ध्यान रखिए, उधर वाले चुपचाप नहीं बैठे होंगे। ये हनुमान ने तोड़ फोड़ करके चला गया तो चुप नहीं बैठा होगा, वो पूरी तैयारी शुरू कर दी होगी। हमारे शत्रु राम हजारों की वीर बानरों से घिर करके लंका की ओर यात्रा शुरू कर दिया होगा। तरिष्यति च सुव्यक्तम राघव सागरम सुखम। और मुझे पक्का यकीन है राघव बड़ी आसानी से समुंदर को भी पार कर जाएगा। तरसा युक्त रूपेण सानुज सबलानुगः और उसके फॉलो करने वाले, उसके साथ रहने वाले और भी बड़ा धुरंधर वीर उसका अनुज छोटा भाई लक्ष्मण भी, वो भी उसके साथ आ रहा होगा। इसीलिए समुद्रमुच्छोषयति वीर्येणान्यत् करोति वा तस्मिन्नेवं गते कार्ये विरुद्धे वानरैः सह हितं पुरे च सैन्ये च सर्वं समन्त्र्यतां मम। इसीलिए ये ध्यान रखिए, हो सकता है राम समुंदर को सुखा भी दे अपनी ताकत से, उसके पास इतने ताकत है, वो अपने ताकत से कुछ भी करके समुंदर पार कर लेगा और अपने वानरों के साथ वो यहाँ किसी भी तरह पहुंच करके अपना जो मेरे विरुद्ध कार्य है वो करेगा। इसीलिए आप लोग सब मेरे हित को देखते हुए, मेरी वेलफेयर को देखते हुए अच्छी तरह सोच समझ के डेलिबरेट करके मुझे सलाह दीजिए, मुझे गाइड करिए कि मुझे क्या करना है।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।